एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक तितली रहती थी। वह थी बहुत ही सुंदर और रंगीन, जिसकी खुशबू और रूप लोगों को बहुत प्रभावित करती थी, लेकिन वह तितली हमेशा समुद्र की ओर देखती रहती थी और उसमें एक अजीब सी चाहत हमेशा बसी रहती थी। एक दिन एक बूढ़ा किसान उस तितली को देखा, वह उसकी आकर्षण में आकर्षित हो गया और पूछा, तुम हमेशा समुद्र की ओर क्यों देखती रहती हो? तितली हंसते हुए जवाब दी, मुझे लगता है कि समुद्र में भी कुछ खास बातें होती हैं, मैं उसमें कुछ नया और अनूठा देखना चाहती हूँ। किसान मुस्कराए और बोले, तुम्हें समझना चाहिए कि जहां तुम अभी हो वह भी बहुत ही खास है। तुम्हारी सुंदरता, रंगीनी और उत्साह सभी जगहों को रमणीय बना सकते हैं। तितली उसकी बातों को समझी और समय के साथ वह अपने गांव की सुंदरता को नई तरह से महसूस करने लगी। वह अब गांव में अधिक समय बिताने लगी और लोगों के साथ मिलकर खुशी से फूलों की तरह मुस्कुराने लगी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें अपनी विशेषता को महसूस करना चाहिए और हमेशा उसे समझने की कोशिश करनी चाहिए। हमारे चारों ओर की सुंदरता को महसूस करने के लिए हमें उच्चतमता की आवश्यकता नहीं होती, हमें सिर्फ अपनी नज़रों में उसे देखने की क्षमता होनी चाहिए। कृपया वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।